आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
गुजरात में भाजपा ने जीत के सारे रिकॉर्ड तोड़े, सबसे अधिक वोट, सबसे अधिक सीटें मिली, लगातार 7वीं बार जीत के रिकॉर्ड को छुआ। हिमाचल के 6% वोटर्स ने भाजपा को हराया, 2% से ज्यादा वोट मिले तो कांग्रेस को 19 सीट का फायदा हुआ, बागियों ने भी खेल बिगाड़ा। चक्रवात मैंडूस का खतरा बढ़ा, तमिलनाडु के 13 जिलों में आज रेड अलर्ट जारी। अमेरिका में सेम सेक्स मैरिज बिल को मंजूरी, फाइनल अप्रूवल के लिए बिल राष्ट्रपति बाइडेन के पास भेजा जाएगा। पाकिस्तान में इंग्लैंड टीम की होटल से कुछ दूर फायरिंग, 2 ग्रुप आपस में भिड़े, अब तक 4 गिरफ्तार। देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। कानपुर में सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ आज दौरे पर रहेंगे। बता दें कि निकाय चुनाव से पहले वो शहरवासियों को 387.59 करोड़ के विकास कार्यों की सौगात देंगे। पालिका स्टेडियम में बने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, कारगिल पार्क में बोटिंग समेत 174.12 करोड़ की 150 परियोजनाओं का लोकार्पण करेंगे। इसके अलावा 213.47 करोड़ की 122 परियोजनाओं का शिलान्यास भी होगा। BSSD college में आयोजित समारोह के दौरान मुख्यमंत्री स्मार्ट सिटी, मेट्रो सहित विभिन्न विभागों का स्टॉलों का जायजा लेंगे। विजन 2047 सेल्फी पॉइंट में CM selfie भी ले सकते हैं, इसकी भी तैयारियां की गई। मुख्यमंत्री सुबह 11:30 बजे लखनऊ से हेलीकॉप्टर से चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिक विवि पहुंचेंगे। सड़क मार्ग से BSSD college पहुंचे और वहां बौद्धिक सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। इस कार्यक्रम स्थल पर ही योजनाओं और लोकार्पण का शिलान्यास करेंगे। बुलंदशहर के अनूप शहर में गंगा हॉस्पिटल में गलत इलाज के दौरान 7 वर्षीय बच्चे की मौत का मामला सामने आया है। वहीं मौत के बाद डॉक्टर पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए परिजनों ने गंगा हॉस्पिटल पर हंगामा कर दिया। सूचना मिलने पर पहुंचे पुलिस ने किसी तरह समझा बुझाकर परिजनों को शांत किया। फिलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजते हुए कार्रवाई की बात कही है।
सांस है या नहीं है। तो हम ले गए लैब पे यहाँ पे भारद्वाज कॉलोनी में, मुझे ये हाँ, वो डॉक्टर आए निकाल कर, उन्होंने देखा, बोले इसको तो 20 मिनट हो चुके पहले मरे, ऑक्सीजन वापसी आ रही है, ख़त्म हो गया लड़का, इसे घर ले जाओ।
देव हॉस्पिटल। हम्म। हैं?
और किया ना कोई मेरे को कागज़ दिया ना कोई, जल्द जल्दी अपने हाथ से ही डाल रहे हैं एम्बुलेंस में लड़का को, ना मुझसे बूझ रहे हैं कि विजय सरोई ले जाओ या कहीं ले जाओ।
उस टाइम सूचना दी आपने किसी को जिस टाइम आपको लेके गए यहाँ पे, जब आपने डॉक्टर ने बताया था आपको कि खत्म हो गया, सूचना दी किसी को?
नहीं, इन्होंने नहीं बताया, ये तो यही कह रहे थे
नहीं,
अच्छा,
कि
आपको जब बोला था।
डॉक्टर का ये कहना है कि वो तुम्हें कल से बता रहे थे कि यहाँ से ले जाओ, तो क्या ऐसा कुछ डॉक्टर ने तुमसे कहा?
नहीं मैम, एक मैम आती हैं, वो बोली आपको अगर तसल्ली नहीं हो रही है तो ले जा सकते हो, वैसे बच्चा 9।
अच्छा।
हरदोई में नगर निकाय चुनाव को लेकर आईजी ने जनपद का भ्रमण किया, जिसमें उन्होंने एसपी, एसएसपी व सीओ के साथ निकाय चुनाव को लेकर समीक्षा की। इसके साथ ही चुनाव की तैयारियों को पूरा करने के लिए निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि निकाय चुनाव में पक्षपात करने वालों पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। इस मौके पर विभाग के कई आला अधिकारी मौजूद रहे।
पुलिस लाइन में वरिष्ठ अधिकारियों से बैठक की, जिसमें अपराध स्थिति की भी जानकारी की गई और उस संबंध में आवश्यक निर्देश दिए गए। साथ ही अभी कोतवाली शहर की विज़िट कर कर यहाँ पे चुनाव नगर निकाय चुनाव की जो तैयारियाँ हैं उसके बारे में देखा गया कि जो निर्देश प्राप्त हुए क्या उसके अनुसार पुलिस प्रभावी कार्रवाई शुरू कर दी है, सभी तैयारियां पूर्ण हो गई हैं। जो भी ऐसे लोग हैं जो चुनाव में विघटन पैदा कर सकते हैं, पूर्व में किसी घटना में शामिल रहे हैं, उनको चिन्हित कर लिया गया है। संवेदनशीलता जो है विभिन्न बूथों की, केंद्रों की, उसका आकलन कर लिया गया है।
अलीगढ़ के थाना कौरसी क्षेत्र में विद्युत विभाग कनेक्शन न होने पर परेशान पीड़ित ने जेई से शिकायत मंडला मुख्य अभियंता से की है। पीड़ित ने आरोप लगाते हुए बताया, मेरे एक मकान के लिए एक साल पहले से ही घरेलू विद्युत विभाग कनेक्शन लेने के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया था, मगर मेरा कनेक्शन अभी तक नहीं हो पाया और मेरे अड़ोस पड़ोस व मुझसे दूरी पर जेई द्वारा मोटी रकम लेकर कनेक्शन दिए गए। फिलहाल मुख्य अभियंता ने पीड़ित को आश्वासन दिया है, इन अवैध कनेक्शनों की जांच कराकर जेई के खिलाफ कार्रवाई अमल में ली जाएगी।
मैं एक साल से खाली पड़ा, जय देना रहे देना आएगा, इतने पैर तोड़वा लिए, चक्कर लगाते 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 वो टालता रहता है आजकल आजकल आजकल। और ना गरीब के पास इतना पैसा होएगा ना 50,000 60,000 रुपये जेई को दिए जाएंगे, नहीं लाइट मिल सकती है, कहाँ से लाएगा?
नहीं दे मकानों में लगाएगा इंसान का, फिर जेई को 50-60 हज़ार रुपये देगा, कहाँ से देगा जब कलेक्शन ही नहीं दे रहा। एक साल से मकान पूरा बेकार है, नहीं पानी है उसमें, नहीं कुछ है। आदमी गर्मी में कैसे रह सकता है उसमें बगैर लाइट के।
बात ये है सर, क्या नाम है, 2-1 साल से हमारा कनेक्शन नहीं हुआ है।
जी।
और हम जई के पास जाते हैं तो वो मोटी रकम मांगता है क्या 50,000 दे दो, 60,000 दे दो।
जी।
इसके वजह से हम बहुत परेशान हैं। और हमारे घर से जो घर दूर है उनको कनेक्शन दे दिया गया है, हमें नहीं दिया है।
तो आज किस तरीके की शिकायत की है आपने मुख्य अभियंता से?
हमने जई के खिलाफ की है।
के निर्देश पर अपर जिलाधिकारी वित्त व राजस्व ने ठंड, शीतलहर व पाला से निराश्रित असहाय गरीब व्यक्तियों को राहत पहुंचाने के लिए अलाव व रैन बसेरा आदि व्यवस्थाओं का स्थलीय निरीक्षण कर जायजा लिया। निरीक्षण के दौरान अपर जिलाधिकारी वित्त व राजस्व ने शहर के सुपर मार्केट के रैन बसेरे की समस्त व्यवस्थाओं को दुरुस्त रखने के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। वहीं पर उन्होंने सुपर मार्केट, घंटाघर, रेलवे स्टेशन, रतापुर आदि के स्थानों पर अलाव की व्यवस्थाओं का जायजा लिया। आगरा के थाना ताजगंज पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस उपायुक्त नगर के नेतृत्व में थाना ताजगंज पुलिस ने थाना क्षेत्र में एक धर्मशाला में छापा मारते हुए कार्रवाई की। इस दौरान पुलिस ने मौके पर लाखों रुपए की बाजी लगाकर जुआ खेल रहे लोगों को गिरफ्तार किया और बड़ी मात्रा में पैसा व मोटरसाइकिल, मोबाइल बरामद किए।
धर्मशाला जो थाना ताजगंज क्षेत्र के धुंधुपुरा गांव में स्थित है, मुखबिर की सूचना पे वहां पे एक दबिश डाली और दबिश में उन्होंने लोगों को जुआ खेलते हुए गिरफ्तार किया और उनके पास से भारी मात्रा में पैसे बरामद किए। टोटल जो बरामदगी है वो 4,40,000 की है और मौके से हमको 7 मोटरसाइकिल, 5 मोबाइल और 5 अभियुक्त गिरफ्तार किए गए हैं और कुछ अभियुक्त वहां से फरार हो गए, जिनको जल्द से जल्द उनके विरुद्ध भी कार्रवाई की जाएगी।
हरदोई में शाहाबाद इलाके में बहू ने सास की जमकर पिटाई की, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में पुलिस ने पास बुजुर्ग से सास से जान से महिला नाराज दिख रही है, इसी वजह से उसने दौड़ा दौड़ा कर बुजुर्ग सास की पिटाई की। इस दौरान महिला के आतंक को देखकर लोग तमाशबीन बने रहे। वहीं बुजुर्ग महिला की तहरीर पर पुलिस मुकदमा दर्ज कर जांच में जुटी है।
पत्नी स्वर्गीय श्री प्रसादी लाल, ये मीरा बस्ती शाहबाद की रहने वाली है। ये बुजुर्ग महिला है। इनकी बहू ने इनको मारा पीटा गाली गलौज किया है। इस पे इनकी तरफ से, विद्यावती की तरफ से एक तहरीर प्राप्त की गई है, जिसके आधार पर अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है और इसमें आवश्यक।
रायबरेली में गुरबख्शगंज थाना क्षेत्र के अंतर्गत लोहड़ा में मोरंग से लदा ओवरलोड ट्रक अनियंत्रित होकर घर में जा घुसा, जिसमें से 6 महीने की बच्ची घायल हो गई और मकान पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। जैसे ही परिजनों को ये सूचना मिली, आनन फानन मासूम बच्ची को लेकर निजी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पर उसका इलाज चल रहा है।
उधर से आ रहा था ट्रक, उधर टक्कर मारा था और गिर पर बच्ची पौड़ी थी चारपाई में, बच्ची चारपाई पे।
हाँ। कौन लेटा था? कितने साल की है?
6 महीने की।
फिर क्या हुआ?
चोट खा गई बहुत ज़्यादा, अस्पताल ले गए।
नहीं तो उसके ऊपर क्या दीवार गिर गई थी, क्या गिरे?
दीवार गिरी है।
तो अस्पताल लेके गए उसको?
हाँ, अस्पताल ले गए। दूध नहीं पी पा, मतलब बोल नहीं रही, सुस्त है एकदम। दूध वो भी नहीं, वो बच्ची भी चोट खाई है, ये लड़का रहा।
और कोई चोटिल हुआ कि वही बच्ची केवल चोटिल हुई?
Sambhal के रजपुरा में अखिल भारतीय संत सुरक्षा एवं गौ रक्षा संस्था के राष्ट्रीय अध्यक्ष बाबा banke bihari das ने उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। बता दें, पत्र में बाबा banke bihari das ने Sambhal के स्वास्थ्य विभाग में फैले भ्रष्टाचार को लेकर मुख्यमंत्री से शिकायत की है। पत्र लिखा है कि आप आए दिन झोला छाप डॉक्टरों पर कार्रवाई तो होती है, लेकिन खाना पूर्ति होकर रह जाती है और तीसरे दिन मोटी रकम लेकर अस्पतालों को संचालित कर दिया जाता है। क्षेत्र में कई कई मुकदमे दर्ज होने के बावजूद भी अवैध अस्पताल धड़ल्ले से चल रहे हैं। इसके साथ ही बता दें कि आपको बाबा banke bihari das ने योगी सरकार से ईमानदार और जन समस्याओं को सुनने वाले अधिकारियों की मांग की है।
मैं बाबा banke bihari das अखिल भारतीय संत सुरक्षा गौरक्षा से राष्ट्रीय अध्यक्ष बोल रहा हूँ और माननीय मुख्यमंत्री जी का इस ओर ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूँ, जो स्वास्थ्य विभाग में भ्रष्टाचार फैला हुआ है, जिसकी वजह से तमाम अस्पतालों में जांच होती है, चेकिंग होती है, झोला छाप डॉक्टरों के यहाँ छापेमारी भी करते हैं और सील कर दिए जाते हैं, अनियमितता होने पर सील कर दिए जाते हैं। किंतु क्या होता है, भ्रष्ट अधिकारियों द्वारा पैसा ले दे करके जितने भी अधिकारी हैं पैसा ले दे करके उनको फिर से छोड़ दिया जाता है।
फिलहाल अभी के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।